सो गाइस, शायद आप लोगों को पता होगा Aadhaar card and PAN card को लिंक करना कंपलसरी है। अगर आप Aadhaar card and PAN card को लिंक नहीं करते 31 मार्च से पहले तो आपका जो PAN कार्ड है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। एंड अगर आप PAN card and Aadhaar card को लिंक नहीं करते तो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। यानी कि आप 50,000 से ज़्यादा का अमाउंट आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, 50,000 से ज़्यादा पैसा आप विड्रॉ भी नहीं कर सकते एंड आप डीमेट अकाउंट नहीं बना सकते और भी बहुत सारे परेशानी आपको फेस करना पड़ सकता है। एंड मान लो अगर आप 31 मार्च से पहले अपना PAN कार्ड को Aadhaar card से लिंक नहीं करते तो आपको 10,000 तक का पेनल्टी देना पड़ सकता है। सो गाइस, अगर आपके पास भी Aadhaar card and PAN card है तो प्लीज़ अभी लिंक कर लीजिए। मैं आप लोगों को बिल्कुल एक जेन्युइन तरीका बताने वाला हूं कि इस वीडियो पे कि कैसे आपको Aadhaar card and PAN card को लिंक करना है। वैसे अभी यूट्यूब पर बहुत सारे इन्फ्लुएंसर वीडियो बना रहे हैं कि आपको सिर्फ Aadhaar number and PAN number लिख के आपको एक मैसेज सेंड करना है एक नंबर पर, उससे आपका Aadhaar card and PAN card link हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है गाइस। सिर्फ एक ही जेन्युइन तरीका है जिससे आप अपना Aadhaar card and PAN card को लिंक कर सकते हो, जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जो चीज़ें मैं पीसी में कर रहा हूँ वही सेम टू सेम आपको अपना एंड्रॉयड फ़ोन में करना है अगर आपके पास पीसी नहीं है तो। गाइस आपको क्या करना है, सबसे पहले अपना एंड्रॉयड फ़ोन या फिर पीसी का कोई भी एक ब्राउज़र को खोलना है एंड ब्राउज़र को खोलने के बाद आपको सर्च करना है income tax. Income tax search करते ही आपको ये पहला वाला ऑप्शन आएगा वेबसाइट, ठीक है, जो कि है W W dot income tax dot G O V dot in. तो इस वेबसाइट पे आपको चले जाना है। इस वेबसाइट पे जाने के बाद सबसे पहले तो आपको अपना Aadhaar card and PAN card को तैयार रखना है, क्योंकि यहाँ पर Aadhaar card and PAN card का नंबर यहाँ पर एंटर करना पड़ता है। सो गाइस, सबसे पहले आपको चेक करना है कि क्या आपका Aadhaar card and PAN card पहले से ही तो लिंक नहीं है। तो सबसे पहले आपको कैसे चेक करना है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिंक आधार स्टेटस बोल के जो ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अपना PAN number and Aadhaar number यहाँ पर एंटर करना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर PAN नंबर एंड यहाँ पर Aadhaar card number फिल करने के बाद आपको यहाँ पर व्यू लिंक आधार स्टेटस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो PAN not link with Aadhaar, please click on link Aadhaar बोल के यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है। अगर आपका Aadhaar card and PAN card link नहीं है तो इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए ब्लू कलर से लिंक आधार बोल के जो लिख के आ रहा है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको तीन स्टेप को फॉलो करना है। एक आपको अपना डिटेल्स एंटर करना है एंड दूसरा आपको वेरिफिकेशन करना है ओटीपी से। उसके बाद हो गया स्टेटस की कैसे चेक करना है। तो चलिए हम नीचे चलते हैं। नीचे चलने के बाद यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को फिर से अपना PAN number and Aadhaar number को यहाँ पर फिल करना है।
So PAN number and Aadhaar number fill करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स बताया गया है, ठीक है। अगर आप इसे पढ़ना चाहते हो तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। फिलहाल इसका कोई ज़रूरत नहीं, इसे हम कंटिन्यू टू पे पे हमको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको फिर से अपना PAN नंबर को दो बार एंटर करना है। पहले यहाँ पर एंटर करना है, उसके बाद यहाँ पर फिर से कंफर्म करना है आपको PAN नंबर, और यहाँ पर नीचे आपको मोबाइल नंबर को एंटर करना है जिस नंबर पर ओटीपी आएगा, ठीक है। जो आपका बैंक पर रजिस्टर मोबाइल नंबर है वही नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो चलिए पहले मैं यहाँ पर अपना PAN नंबर फिल कर लेता हूँ। सो, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने PAN नंबर एंड अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दिया। उसके बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ पर एक कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको आपके फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा, वही ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है। मैंने यहाँ पर अपना ओटीपी एंटर कर दिया। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाएगा यू हैव सक्सेसफुली वेरीफाइड, ठीक है। उसके बाद आपको फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो वेरिफिकेशन था वो कंप्लीट हो चुका है। अभी है पेमेंट, अभी आपको यहाँ पर पेमेंट करना है। तो पेमेंट कैसे करना है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए जो पहला वाला ऑप्शन है इनकम टैक्स, यहाँ पर आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद भी आपको यहाँ पर तीन स्टेप को फॉलो करना है, ठीक है। पहले आपको यहाँ पर ईयर सेलेक्ट करना है, जो प्रेजेंट ईयर है 2024 यही आपको सिलेक्ट करना है। एंड यहाँ पर पेमेंट मेथड ये जो आधार बोल के आ रहा है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है एंड फिर से आपको यहाँ पर नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर आपका जो पेमेंट है वो चेक करना है। यहाँ पर ऑटोमेटिक 1000 दिखाएगा, ठीक है। तो उसके बाद फिर से इसे कंटिन्यू कर देना। उसके बाद आपको नीचे जाना है। यहाँ पर पेमेंट करने के लिए गाइस कुछ कंफ्यूजन है, ठीक है। बहुत सारे लोग यहाँ पर पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं। एक्चुअली यहाँ पर आप दो तरीके से पेमेंट कर सकते हो, एक मोबाइल बैंकिंग एंड एक हो गया डेबिट कार्ड। तो यहाँ पर अगर आप नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पर देखिए कुछ बैंक का ऑप्शन है, यानी कि यहाँ पर कई सारे बैंक नहीं है, जैसे कि एसबीआई नहीं है, एचडीएफसी नहीं है एंड बहुत सारे इंडिया पे लोग एसबीआई को यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर एसबीआई का ऑप्शन नहीं है तो हम कैसे पेमेंट करें। एंड यहाँ पर अगर आप डेबिट कार्ड पे जाओगे तो डेबिट कार्ड पे भी सिर्फ चार बैंक का ऑप्शन है, यानी कि अगर आपके पास इन बैंक पर आपका खाता है तो तभी आप डेबिट कार्ड से यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास इन बैंक का मोबाइल बैंकिंग है तो इन्हीं मोबाइल बैंकिंग से ही आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो। अगर आपका एसबीआई अकाउंट है, एचडीएफसी है, तो यहाँ पर आप पेमेंट नहीं कर सकते। सो उसके लिए ऑप्शन क्या है, आ, यहाँ पर जो पेमेंट गेटवे बोल के ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर भी सेम आपको तीन बैंक का ही ऑप्शन दिखा रहा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको अपने फ्रेंड या फिर फैमिली को पूछना है कि इनमें से किसी बैंक पर उनका खाता है। अगर मान लो इनमें से किसी बैंक पर उनका खाता है एंड मोबाइल बैंकिंग यूज़ करते हैं तो उनको रिक्वेस्ट कीजिए सिर्फ वन थाउजेंड का पेमेंट करने के लिए, ठीक है। एंड डेबिट कार्ड से भी आप कर सकते हो, लेकिन डेबिट कार्ड पे बहुत कम ऑप्शन है बैंक का, तो नेट बैंकिंग से आप कर सकते हो, ठीक है। मान लो अगर आपका फ्रेंड या फिर फैमिली के पास इनमें से कोई एक बैंक का खाता है तो उसका मोबाइल बैंकिंग से आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो। वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि पेमेंट कैसे करना है। मान लो अभी मेरे पास पंजाब नेशनल बैंक है, ठीक है, मोबाइल बैंकिंग है, तो यहाँ पर मैं क्लिक करके पेमेंट कर सकता हूँ, ठीक है। तो फिलहाल पंजाब नेशनल बैंक का मेरे पास मोबाइल बैंकिंग नहीं है, बट डेबिट कार्ड है, तो यहाँ पर डेबिट कार्ड पे ऑप्शन है पंजाब नेशनल बैंक का, तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। चाहे आपके पास किसी भी बैंक का mobile banking and debit card हो, ठीक है, सेम इसी तरीके से पेमेंट करना है जो मैं अभी यहाँ पर करने वाला हूँ। सो कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक है, जो बैंक है उसे सिलेक्ट करके उसके बाद नीचे जाना है, ठीक है। नीचे जाने के बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको नीचे जाना है एंड यहाँ पर पे नाउ का ऑप्शन आएगा, पे नाउ, ठीक है, वन थाउजेंड आपको पे करना है, पे नाउ पे आपको क्लिक कर देना है। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ कंडीशन है, अगर आप इसे पढ़ना चाहते हो तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो, लेकिन इसे पढ़ना कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पर जो भी हो एग्री तो आपको करना ही है, ठीक है। यहाँ पर नो एग्री का ऑप्शन नहीं आता है, I agree पे ही आपको क्लिक करना है, सबमिट टू बैंक पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली नीचे जाना है एंड सबमिट का ऑप्शन आएगा, सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट बैंक का ऑप्शन आएगा, ठीक है, जो बैंक आपने सिलेक्ट किया उसी बैंक का यहाँ पर नाम आएगा, तो पंजाब नेशनल बैंक में सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद गाइस बहुत ही सिंपल है, देखिए यहाँ पर आपको पहले अपना कार्ड नंबर एंटर करना है, ठीक है। सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैंने अपना पूरा कार्ड डिटेल्स एंटर कर दिया है एंड उसके बाद मुझे मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद मेरे फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी मुझे यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद मेरा पेमेंट सक्सेसफुल यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। एंड मान लो अगर आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है, आप मोबाइल बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो सेम प्रोसेस है, पहले आपको बैंक सेलेक्ट करना है, उसके बाद यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डाल के आपको मोबाइल बैंकिंग को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको वहां पर अमाउंट दिखाएगा। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आपको ओटीपी एंटर करना पड़ता है। ओटीपी एंटर करने के बाद जैसे आप सबमिट करोगे सिंपल इसी तरीके से आपका वन थाउजेंड का पेमेंट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है। उसके बाद गाइस क्या करना है, आपको three to four days wait करना है। Three to four days wait करने के बाद आपको फिर से इसी वेबसाइट पे दोबारा आना है। दोबारा आने के बाद आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पे आपको यहाँ पर दिखाएगा आ, लिंक आधार बोल के, जो लिंक आधार ऑप्शन आ रहा है इसी पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर फिर से अपना जो PAN नंबर है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है।
तो ये मैं एंटर कर देता हूँ। उसके बाद आपको फिर से अपना आधार नंबर भी यहाँ पर एंटर करना पड़ता है। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे वैलेट पे क्लिक कर देना है। करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाएगा your payment details are verify, please click on continue to proceed बोल के यहाँ पर आएगा। यहाँ पर आपको कंटिन्यू का जो ऑप्शन दिखा रहा है इस कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से कुछ डिटेल्स एंटर करना पड़ता है, ठीक है। आपको यहाँ पर PAN number and Aadhaar number पहले से ही दिखाएगा जो आपने एंटर किया था। उसके बाद आपका आधार पे जो नाम है वही नाम आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ता है, ठीक है। नाम एंटर करने के बाद जो आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर है वही नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ता है। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अगर मान लो आपके आधार कार्ड पे सिर्फ ईयर है तो यहाँ पर I have only year of birth in Aadhaar card पे क्लिक करना है। अगर मान लो आपका आधार कार्ड पे मंथ डेट ईयर सब कुछ है तो यहाँ पर I agree to validate my Aadhaar details पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिंक आधार पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लिंक आधार पे क्लिक करोगे उसके बाद आपका जो आधार कार्ड पे रजिस्टर मोबाइल नंबर था उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर वैलेट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये request for Aadhaar PAN link has been sent to Uday for wallet बोल के आ रहा है। इतना ही आपको करना है गाइस, बहुत ही सिंपल है, आप लोग देख सकते हो। आ, इतना कुछ करने के बाद आपका Aadhaar card and PAN card link हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको Aadhaar card and PAN card को लिंक करते समय कुछ दिक्कत आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट जरूर करना, मैं कमेंट्स का ज़रूर रिप्लाई दूंगा अगर आपको कुछ दिक्कत आ रहा है। सो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video. मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।